दोस्तों, इस महँगाई के युग में अगर आप भी कोई सस्ती कार खरीदने की सोच रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत काम की होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम top ten low budget cars के बारे में बताएँगे। जी हाँ दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा 10 ऐसी कार्स के बारे में जो कि हम 6 लाख रुपए से कम कीमत में उन्हें खरीद सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो आप सभी तक समय से पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, करते हैं वीडियो की शुरुआत। हेलो दोस्तों, मैं हूं मनोज और आप देख रहे हैं आपका YouTube channel drive car
with Manoj.
तो दोस्तों, सबसे पहले हम चलते हैं मारुति सुजुकी की तरफ और जानते हैं कि ऐसी कौन सी वो कार हैं जो हमें 6 लाख रुपए से कम कीमत में मिल जाती हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले नंबर पर है अल्टो। दोस्तों, अल्टो के सभी वेरिएंट हमें 6 लाख रुपए के अंदर मिल जाते हैं और अगर हम इसके इंजन की बात करते हैं तो इसमें सात सौ छियानवे सीसी का पेट्रोल इंजन हमें मिलता है, जो कि 6000 आरपीएम पर 47 बीएचपी की पावर देता है और 3500 आरपीएम पर 69 न्यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करता है। अगर हम इस गाड़ी के माइलेज की बात करें दोस्तों, तो कंपनी इसका माइलेज 22 का क्लेम करती है, लेकिन यह गाड़ी हाईवे पर आसानी से 18 से 20 का एवरेज निकाल देती है। इसके बाद दोस्तों हम नेक्स्ट कार की बात करते हैं जो कि है सेलेरियो। जी हाँ दोस्तों, सेलेरियो का बेस मॉडल से लेकर के और वीएक्सआई मॉडल तक हम जो है 6 लाख रुपए से कम कीमत में इसको खरीद सकते हैं। और अगर हम इसके इंजन की बात करें तो दोस्तों इसमें नौ सौ अट्ठानवे सीसी का पेट्रोल इंजन हमें मिलता है, जो कि 6000 आरपीएम पर अट्ठावन बीएचपी की पावर देता है और 3500 आरपीएम पर 78 न्यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करता है। दोस्तों, अगर हम इस गाड़ी के माइलेज की बात करें तो यह गाड़ी पेट्रोल में हाईवे पर 17 और सीएनजी में 26 से 28 किलोमीटर पर केजी का माइलेज आसानी से निकाल देती है। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट कार है एस-प्रेसो, जिसको हम माइक्रो एसयूवी के तौर पर भी इस्तेमाल कर लेते हैं। दोस्तों एस-प्रेसो के लगभग सभी वेरिएंट हमें 6 लाख रुपए के अंदर मिल जाते हैं। और अगर हम इसके इंजन की बात करें तो दोस्तों इसमें नौ सौ अट्ठानवे सीसी का पेट्रोल इंजन हमें मिल जाता है और गाड़ी पेट्रोल और सीएनजी दोनों इंजन में हमें मिल जाती है, जो कि 5500 आरपीएम पर अट्ठावन बीएचपी की पावर देता है और 3500 आरपीएम पर 78 न्यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करता है।
दोस्तों, अगर हम इस गाड़ी के माइलेज की बात करें तो पेट्रोल में यह गाड़ी हाईवे पर 18 से 20 और सीएनजी में लगभग 28 से 30 किलोमीटर पर किलोग्राम का एवरेज आसानी से निकाल देती है। दोस्तों, इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट कार की तरफ। जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट कार है इको। जी हाँ दोस्तों, यह गाड़ी फाइव सीटर और सेवन सीटर दोनों में आती है। इस गाड़ी के टॉप वेरिएंट को छोड़कर लगभग सभी मॉडल हम जो है छः लाख रुपए से कम कीमत में आसानी से इसको खरीद सकते हैं। और अगर हम इसके इंजन की बात करें तो दोस्तों इसमें ग्यारह सौ छियानवे सीसी का पेट्रोल इंजन हमें मिल जाता है और यह गाड़ी पेट्रोल तथा सीएनजी दोनों में आती है। इसके इंजन पावर की बात करें तो ये 6000 आरपीएम पर 67 बीएचपी की पावर देता है और 3000 आरपीएम पर 85 न्यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करता है। अगर हम इस गाड़ी के माइलेज की बात करें तो पेट्रोल में यह गाड़ी लगभग 18 से 20 का और सीएनजी में लगभग 18 से 20 किलोमीटर पर केजी का माइलेज आसानी से निकाल देती है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट कार की तरफ। जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट कार है वैगनार। दोस्तों, अगर हम वैगनार की बात करें तो इस गाड़ी को इस सेगमेंट की सभी गाड़ियों का किंग माना जाता है। दोस्तों, जब से कंपनी ने वैगनार का मॉडल मार्केट में उतारा है तब से लेकर आज तक ये गाड़ी लोगों के दिलों पर राज कर रही है। दोस्तों, यह गाड़ी मध्यम वर्ग और उच्च वर्ग के लोगों की पहली पसंद रही है। यही कारण है कि इस गाड़ी की सेल ज़्यादा अप डाउन नहीं होती है। दोस्तों, इस गाड़ी की बेस वेरिएंट हमें लगभग छः लाख रुपए के आसपास मिल जाता है। दोस्तों, इस गाड़ी में हमें दो इंजन मिलते हैं, एक इंजन नौ सौ अट्ठानवे सीसी का और दूसरा ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी का पेट्रोल इंजन होता है, जो कि 6000 आरपीएम पर 81 बीएचपी की पावर देता है और 4200 आरपीएम पर 113 न्यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करता है। दोस्तों, अगर हम इस गाड़ी के माइलेज की बात करें तो यह पेट्रोल में हाईवे पर 18 से 20 और सीएनजी में लगभग 28 से 30 किलोमीटर पर केजी का माइलेज आसानी से निकाल देती है। तो दोस्तों, इस गाड़ी के बाद अब हम चलते हैं हुंडई की तरफ। दोस्तों, हुंडई में सेंट्रो एक ऐसी कार है जो लगभग हमें 6 लाख रुपए से कम कीमत में आसानी से मिल जाती है। और दोस्तों, अगर हम इस गाड़ी के इंजन की बात करें तो इसमें एक हज़ार छियासी सीसी का पेट्रोल इंजन हमें मिल जाता है, जो कि 5500 आरपीएम पर 68 बीएचपी की पावर देता है और 4500 आरपीएम पर 99 न्यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करता है। अगर हम इस गाड़ी के माइलेज की बात करें तो यह गाड़ी पेट्रोल में 17 से 20 और सीएनजी में 28 से 30 किलोमीटर पर केजी का माइलेज आसानी से निकाल देती है।
दोस्तों, इस गाड़ी के बाद अब हम चलते हैं टाटा की तरफ। तो दोस्तों, टाटा की टियागो एक ऐसी कार है जो हमें छः लाख रुपए के अंदर अंदर मिल जाती है। इसके बेस मॉडल को हम छः लाख के अंदर खरीद सकते हैं और इस गाड़ी में ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी का पेट्रोल इंजन हमें मिल जाता है, जो कि 6000 आरपीएम पर 86 बीएचपी की पावर देता है और 3300 आरपीएम पर 113 न्यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करता है। अगर हम इस गाड़ी के माइलेज की बात करें तो यह गाड़ी 16 से 18 तक का माइलेज हमें आसानी से हाईवे पर दे देती है। दोस्तों, इस गाड़ी के बाद अब हम चलते हैं आठवीं गाड़ी की तरफ। तो दोस्तों, ये आठवीं गाड़ी है रेनो की क्विड। दोस्तों, क्विड के लगभग छः से सात वेरिएंट हमें छः लाख रुपए से कम कीमत में मिल जाते हैं। दोस्तों, अगर हम इस गाड़ी के इंजन की बात करें तो इसमें पेट्रोल में दो इंजन हमें मिलते हैं, जो सात सौ निन्यानवे सीसी और नौ सौ निन्यानवे सीसी के होते हैं। यह इंजन पचपन सौ आर पी एम पर सिक्सटी सेवन बी एच पी की पावर देता है और बयालीस सौ पचास आर पी एम पर नाइन्टी वन न्यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करता है। दोस्तों, अगर हम इस गाड़ी के माइलेज की बात करें तो यह गाड़ी लगभग 18 से 20 किलोमीटर का माइलेज हाईवे पर आसानी से निकाल देती है। दोस्तों, क्विड के बाद अब हम चलते हैं नौ नंबर पर डेस्टन डैटसन की रेडी गो की तरफ। दोस्तों, इस गाड़ी की बात करें तो इस गाड़ी में दो वेरिएंट छः लाख के अंदर मिल जाते हैं। इस गाड़ी में हमें सात सौ निन्यानवे सीसी और नौ सौ निन्यानवे सीसी के दो पेट्रोल इंजन मिल जाते हैं। और अगर हम इसमें पावर की बात करें तो यह पचपन सौ आर पी एम पर सिक्सटी सेवन बी एच पी की पावर देता है और बयालीस सौ पचास आर पी एम पर नाइन्टी वन न्यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करता है। और दोस्तों, अगर हम इस गाड़ी के माइलेज की बात करें तो दोस्तों, हाईवे पर इस गाड़ी का माइलेज लगभग 18 से 20 किलोमीटर पर आवर का निकलता है। रेडी गो के बाद दोस्तों अब हम 10 नंबर पर चलते हैं डैटसन की गो प्लस के ऊपर। दोस्तों, यह एक सेवन सीटर कार है जो कि हमें छः लाख रुपए के बजट में आसानी से मिल जाती है। दोस्तों, अगर हम इसमें इंजन की बात करें तो इसमें ग्यारह सौ निन्यानवे सीसी का पेट्रोल इंजन हमें मिल जाता है, जो 6000 आरपीएम पर 76 बीएचपी की पावर देता है और चवालीस सौ आरपीएम पर 104 न्यूटन मीटर की टॉर्क जनरेट करता है। और अगर हम इसके माइलेज की बात करते हैं तो दोस्तों, हाईवे पर इसका माइलेज 15 से 17 किलोमीटर पर लीटर आसानी से मिल जाता है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।